नमस्कार भाइयों बहनों, मैं हूं एयर कमोडोर केसी कुरुविला, वीर चक्र। 35 साल के लिए मैंने भारतीय वायुसेना में लड़ाकू विमान, फाइटर प्लेन्स उड़ाया करता था और सन बासठ में मैंने नेशनल डिफेंस एकेडमी होते हुए भर्ती हुआ। उस साल में मैंने चाइनीज का एग्रेशन देखा है नॉर्थ ईस्ट इंडिया में। उसके बाद सन पैंसठ में पाकिस्तान के साथ वो जंग में मैंने लड़ाकू विमान नहीं उड़ाया, मगर ज़मीन पे हम लोगों ने आर्म्ड पेट्रोल दिन और रात किया करते थे। मगर सन इकहत्तर में मैंने फुल्ली ऑपरेशनल फाइटर पायलट यानी हवाई चालक, लड़ाई, लड़ाकू विमान का हवाई चालक होते हुए मैंने उस जंग में पार्टिसिपेट किया और मुझे उस जंग में वीर चक्र भी मिला। मगर उस जंग में मैं, मेरा जहाज को आ, गोली लगी थी और मैंने उस जहाज को छोड़ा और पाकिस्तान में गिर, नीचे गिरा और एक साल के लिए जेल में जंगी कैदी रहा। तो ये सब सुनते हुए आपको अभी तक जान, जानकारी होगा कि मैं एक एयर वॉरियर था और आज मैं आपसे ये कहना चाहूंगा कि आप लोग मेरे तरफ सब थोड़ा डिसिप्लिन रख के एक कोविड वॉरियर बने। ये जो वायरस जो है अभी खूब फैल रहा है और क्यों फैल रहा है ये हमारी ही गलती है। अगर हम थोड़े, थोड़ी सी डिसिप्लिन रखें तो ये वायरस खुद ही मर जाएगा। इससे हम मार डालेंगे ताकि वो हमें पहले ना मार डाले और वैक्सीनेशन बाद में भी आ सकता है। तो ये जरा आप ध्यान रखें कि सिर्फ थोड़ी सी डिसिप्लिन की जरूरत है और तीन सिंपल रूल्स आपको फॉलो करना है। और ये रूल्स क्या है? नंबर एक, अच्छी सी एक मास्क आप खरीद लें, तीन लेयर वाला, और पूरा नाक और मुंह उसे ढाक के रखें। जब भी आप बाहर जाएंगे ये मास्क हमेशा आपके मुंह पे होना चाहिए। घर जब आओगे लौटोगे उसको निकाल दिया करो अच्छी रूटीन तरीके से। और दूसरी बात क्या है, हम एक दूसरे से थोड़ी सी फासला रखना चाहिए और वो फासला क्या है? छः से आठ फीट दूरी आप दूसरे, अपने फ्रेंड या कोई भी, किसी से भी आप जो इंटरेक्शन कर रहे हो, उतना फासला रखोगे तो फिर आप बचा रहोगे ये वायरस से। और तीसरी रूल क्या है? सिर्फ सिंपल रूल है, हाथ हमेशा साफ रखें। बाहर जाओगे तो एक पर्सनल सैनिटाइजर रखें, घर आओगे तो सिर्फ हाथ सैनिटाइज करके अंदर आ जाओ और अंदर जाके सीधा अपना बेसिन में जाके हाथ धो लो साबुन से। बस इतना ही करना है आपने। अगर ये हम सब करेंगे तो ये वायरस कहीं आपके और मेरे पास बीच में नहीं आ सकता है। बस इतना ही हमें समझना है। ये प्रॉब्लम जो आ रहा है इसलिए आ रहा है कि ये, मैं एक चीज समझाता हूं, जब हम लोग पाकिस्तान में घुसते हैं ना, सौ फीट पेड़ के ऊपर से जाके हजार किलोमीटर स्पीड पे अंदर घुस के उनको टारगेट को डिस्ट्रॉय करके वापस आता है। उसी तरफ ये वायरस जो है ना, जब आपको ध्यान नहीं है, आपका रेडार थोड़ा बंद है, वो आके आपको पकड़ेगा। तो बस इतना ही ध्यान दो कि आप होशियार रहो और ये जो तीन रूल्स मैंने आपको बताया है वो आप फॉलो करो। और मैं आपको आ, क्या बोलें, हौसला दिलाता हूं कि आपको कुछ नहीं होगा, आप खुश रहेंगे और किसी को ये वायरस आप स्प्रेड नहीं करेंगे और हम सब बच जाएंगे इससे। थैंक यू, जय हिंद।